Guys, welcome back to the new video. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे confido and speman मेडिसिन के बारे में। देखेंगे कौन सा मेडिसिन आपको यूज़ करना चाहिए, कौन सा है दोनों में से सबसे ज़्यादा बेस्ट एंड कौन सा आपको यूज़फुल हो सकता है। तो सारे तरीके से हम देखेंगे, इंग्रेडिएंट्स के माध्यम से भी आपको टेस्ट करवाऊंगा कि भैया कौन सा इंग्रेडिएंट्स कितने इफेक्टली इसमें काम करते हैं। सो अंत तक वीडियो को देखते रहिएगा। देखिए, speman एंड confido दोनों ही हिमालय फार्मा की तरफ से आने वाली एक आयुर्वेदिक दवाई होती है एंड दोनों ही आपके इंपॉर्टेंस वगैरह के लिए काम करता है। लेकिन दोनों में फ़र्क क्या है, दोनों को अगर हम इसी तरीके से समझेंगे तो दोनों में आपको मैं सामान्य से शब्दों में समझा देता हूँ। speman यानी यह सीमेन की प्रॉब्लम्स के लिए या स्पर्म की प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ किए जाने वाला मेडिसिन होता है जो speman आता है। दूसरा इसमें आता है confido. confido यानी कॉन्फिडेंस। जब आपका कॉन्फिडेंस लेवल कम हो जाता है, इंपॉर्टेंसी हो जाती है, नपुंसकता, ढीलापन जैसी कंडीशन आपको देखने को मिल जाती है, उस कंडीशन में यूज़ होता है confido का। तो दोनों को यूजेज होते हैं अलग अलग होते हैं। लेकिन यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि इंग्रेडिएंट्स दोनों में सेम होते हैं, देखने को मिल जाता है। इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें तो दोनों में लगभग मिलते हैं, जैसे वरिदरु, गोक्षुरु आपको मिल जाता है, जीवंती, साल्यम, अश्वगंधा, कोकिलाक्ष, कपिकच्चू, कपिकच्चू एंड वन्य कहू मिल जाता है एंड सर्वंग मिल जाता है। लेकिन आपका जो बात करें confido में, इसमें एक इंग्रेडिएंट्स एक्स्ट्रा होता है जो होता है सर्पगंधा। लेकिन वो इतना तरीके से कुछ ज़्यादा खास नहीं होता है। सर्पगंधे का काम होता है आपका एंजाइटी, घबराहट, बेचैनी या हाई ब्लड प्रेशर या कॉन्फिडेंस लेवल को थोड़ा इंक्रीज करने का काम होता है आपका सर्पगंधे का। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। speman का जो यूज़ होता है वो स्पर्म रिलेटेड प्रॉब्लम्स के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि स्पर्म काउंट लो आ रहा है, स्पर्म काउंट मोर्टेलिटी की स्पीड कम आ रही है, पतलापन देखने को मिल रहा है या अच्छे से हो नहीं पा रहा है, तो उसमें आप स्पर्म का या सीमेन का या speman मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। confido का जो यूज़ किया जाता है वो है सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के लिए, जैसे कि इम्पोर्टेंसी हो गया, नपुंसकता, ढीलापन, थकावट, कमजोरी, कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस वगैरह अच्छे से नहीं आ रहा है, तो इस प्रकार से समझ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ अच्छी बात यह है, अब आप देखिए यहाँ पर जो speman का इंग्रेडिएंट्स को अगर आप अच्छे से देखोगे, लेकिन अगर कॉन्फिडेंस को इंग्रेडिएंट्स को देखोगे तो जो कॉन्फिडेंस के इंग्रेडिएंट्स को है सेम टू सेम इंग्रेडिएंट्स है, लेकिन उसमें जो क्वांटिटी है वो बहुत कम है। confido के इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी आपको मिल जाता है इसके आधे के बराबर, वहीं पर आपको speman की क्वांटिटी जो है ज़्यादा तक देखने को मिल जाती है। तो इस बात से मैं ये सहमत करूंगा, अगर आप दोनों में से कोई एक लेना चाहते हो कोई प्रॉब्लम्स के लिए तो आप speman मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अब क्योंकि इसमें इंग्रेडिएंट्स भी थोड़ा एक इंग्रेडिएंट्स कम है, सर्पगंधा उतना इसमें इफेक्ट काम नहीं करता है, इतना ज़रूरत उसका नहीं पड़ेगा। यहीं पर इसके इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी के बारे में बात करें तो speman में ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की क्वांटिटी है, ज़्यादा हाई पावर है, तो ज़्यादा तरीके से ये काम करेगा speman. तो आपको दोनों में से अगर कभी सजेशन करना पड़े कि दोनों में से कौन सा लेना है, तो मेरा सजेशन आपको हमेशा ही रहेगा speman. तो speman को आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको speman वगैरह के यूज़ करना है, देखिए इंग्रेडिएंट्स दोनों का सेम ही है तो दोनों का काम लगभग सेम ही हो गया, मोर्टेलिटी वगैरह को कम करेगा, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को, नपुंसकता, ढीलापन वगैरह को कम करने में मददगार तक साबित होगा। साथ ही साथ ही आपकी बूस्ट पावर को बूस्ट करेगा, टेस्टोस्टेरोन को काम करने में मदद करेगा। तो इस प्रकार से जो होती है दवाइयाँ दी जाती है और दोनों में से कोई भी आप एक दवाई का यूज़ कर सकते हैं। बेस्ट के बारे में बात करें तो speman को आप ज़्यादा यूज़ कर पाएंगे क्योंकि इसमें इंग्रेडिएंट्स ज़्यादा हैं, क्वांटिटी इंग्रेडिएंट्स की ज़्यादा है। तो मेरा सजेशन हमेशा रहेगा कि speman की तरफ आप जा सकते हो। गाइस ये था कुछ speman एंड confido में से कौन से आपको बेस्ट यूज़ करना चाहिए। तो मेरा सजेशन आपको यही रहेगा कि speman की तरफ ही आपको जाना चाहिए। सो उम्मीद करूँगा आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर जरूर करें। कुछ भी डाउट्स है तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएगा। इंस्टाग्राम फेसबुक आप हमें फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक आपको दिए गए हैं। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।